हलो फ्रेंस वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सिस बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक की वीडियो के वाइसी के बारे में और समझेंगे इनी दुनों बैंकों की वीडियो के वाइसी प्रोसेस को और जानेंगे कि कीन कस्टमर्स को दी जा उपन करते थे तो उसमें जो KYC हुआ करती थी वह OTP-based KYC थी कि अगर हमारा मुबाइल नमर हमारे आधार काट सा रेइस्टर है तो उस पर OTP आधा था जिसके जरीए से हम verification कर देते अपने आधार का उसके बाद हमारा account ओपन होता था तो इसमें क्या होता था कि मतलब इसको कहते थे KYC-based account इसमें बहुत सारे restrictions बहुत सारे limitations होती थी आपको पता ही है और साथी साथ एक साल की validity हुआ करती थी कि आपको एक साल के अंदर अदर branch visit करके अपने account की full KYC करा लेनी है नहीं तो आपका account बंद हो सकता है बलकि बंद कर दिया जाता है तो अभी क्या है कि अभी देखिए बैंक में बिल्कुल भी भीड नहीं लगाना है मतलब बैंक भी नहीं चाह रहे हैं कि बैंकों में भीड़ो और बैंक अपना जो है जो काम है उसको कम करने के लिए अपने स्टाफ को जो है सहुलत देने के लिए एक तरह से यह कह सकते हैं आप कि नए ने टेक्नोलोजी लेका राज इसके जरीये से हमें भी फायदा हो रहा है और बैंक को भी फायदा हो रहा है कि अब आपको बैंकिंग के जो काम है वो घर बैठे ही आप कर सकते हैं यह सहुलत रहे हैं आपको branch जो है बहुत कमी rare case में आपको visit करने के जरूरत पड़ती है तो इसलिए this video KYC को introduce किया गया है कि आपको KYC कराने के लिए बहुत करने के जरूरत नहीं पड़ेगी अपना account आप online खुद open कर सकते हैं और KYC भी खुद घर बैटे करा सकते हैं आपको branch जाने के जरूरती नहीं पड़ेगी लेकिन आपको मैं बताना चाहूंगा कि कुछ बैंकों ने तो बहुत अच्छी तरह से video KYC को introduce किया है मतलब कि बहुत अच्छी तरह से इसको implement किया और वहीं पर कुछ बैंक ऐसे हैं कि जो सिप new customers को दे रहे हैं कि जो अभी online account open करेंगे उनको तो वीडियो KYC की facility मिलेगी वो online वीडियो कॉलिंग के जरिए से KYC करा सकते हैं बाकि जो पुराने customer account open कर चुके लेगे उनके account की KYC नहीं हुई उनको KYC कराने के लिए ब्रांच जाना पड़ेगा तो यह जो है समल लिजे की इसी category में access bank भी आता है जैसा कि आप इनकी website पर जागे पढ़ सकते हैं savings account वे जब जाएंगे तो हाँ बहराल हम बात करते savings account के बारें तो जब आप savings account पर पढ़ेंगे वीडियो के वाइसी प्रोसेस को तो वहाँ पर आपको साफ सब देखने को मिलेगा कि सबसे पहला जो step होता है वो होता जाएगी जो access bank के वीडियो के वाइसी एजेंट उनके साथ में उसके बाद जो आपकी वीडियो के वाइसी होगी तो यह जो है समझ दीजिए कि new customers के लिए क्योंकि इसमें जो आपको प्रोसेस बताये गए हैं कि आपको सबसे पहले verification कराना है फिर उसके बाद आपको profile information जो देनी है फिर उसके बाद आपको अपने account को fund करना है तो यह जो है new customers के लिए जो online account open करने उनके लिए जो पहले सो online account open कर चुके उनका पता नहीं उनको तो पहले जैसे ब्रांच विजिट करके KYC कराना पड़ेगा तो यह मुझे अच्छा नहीं लगा क्यूंकि अगर वीडियो के KYC लेकर आ रहे हैं तो सभी customers के लिए लेकर आना चाहिए ताकि कि इसी को ब कोटक 811 account उसमें जो है वीडियो के KYC के पूरे FAQs यानि की question और answers की पूरी series है तो उसमें आपको देखनों को मिलेगा की who is eligible कौन इसी वीडियो के KYC के लिए तो उसमें बताया गया है कि new customers है तो यही सब लोचा है कि सिर्फ new customers को दिया जा रहा है मतलब कुछ जैसे बैंक है जो पुराने customer को भी दे रहे हैं जैसे कि इंडसिंट बैंक के बारे में आपको मैंने बताया था उसकी वीडियो मैंने बनाई थी तो अगर आपको वीडियो देखने है तो नीचे description में लिंक है यहाई बटन में वीडियो तो वीडियो ज़लो देख लीजिए वीडियो अपनोट कर लीजिएगा नीचे description में आपको वीडियो अपनोट कर लीजिएगा ताकि आगे चलके अगर यह रूल या फिर यह प्रोसेस बदल जाता है वीडियो के वाइसी का और पूराने customers को भी दिया जाने लग जाए तो आप इस वीडियो को गलत ना ठहराए क्योंकि अभी recently जो चल रहा है उसी ही साब से बताऊंगा आगे मुझे थोड़ी पता है कि आगे क्या होने वाला क्या नहीं होने वाला आगे अभी मैं बताऊंगा तो बहुत से लोग उस पर भी objection उठाएंगे जो चल रहा है उसी ही साब से मैंने आपको बताया है आगे इसकी डिटेल आपको इंटर करनी है मोबाइल नमबर आधार कर पेंड़ यह इस आरी डिटेल करनी है उसके बाद प्रॉफाइल की इंफोर्मेशन आपको नेम और नहीं होती है अदर्रस वगरा आपको पता यह सब कुछ आप जानते हैं कि कैसे जो हैं-लाइन अकाउंट ऊ करा सकते हैं तो सेम इसका भी यह है जैसे पहले आप ओनलाइन अकाउंट ओपन कर देते हैं कोटक 811 आकाउंट वैसे आपको ओपन करना है और फिर बाद में व्यूडियो के वाइसी आपको ही होगी यह भी दिरेक्ट करेंगे तो अगर आपको जानना है कि कैसे व्यूडियो के वाइसी इसमें होती है कोटक महंदरा बैंक में तो इन्हों ने तो व्यूडियो लॉंच कर रखा है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उस व्यूडियो के लिंक मिल जाएगा रनवीर सिंग समझा रहें आपको अधार ओरिजनल आधार और प्रेंट कार्ड भी रखना होगा साथ में बेता रहें और बस सिगनेचर पर अपडेट होता है और बागी सब कुछ इसमें पहले जैसा ही रहता है जैसे पहले फुल के वाइसी उगा करती थी तो ब्रांज से होगी और अगर आपने कोट का कोटक 8-1-1 एप उसमें लॉगन करिए और पोरना के रिप्रेसेंटेटेव आसे आपके आड्र इप सुन बीजिगे बाइवमेट्रिक ते जरी ये भी फुल के वाइसी करते हैं तो इसी तरह से फुल के वाइसी कराई जाती है उम्मीद करते हूं आपको इरुप पसंद आई होगी वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, आपको इस तरह की वीडियोज मिलती रहेंगी, बोड़ो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद